दोस्तों, गोदी मीडिया ने बीजेपी की पोल खोल दी है। दोस्तों, विपक्ष नहीं, गोदी मीडिया ही भाजपा का सफाया करते हुए नजर आ रही है। इस बार क्या किया है वो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप ये वीडियो जरूर देखिए। दोस्तों, ये अभी का कोई वीडियो नहीं है, ये वीडियो कुछ समय पुराना है जिसपे भाजपा नेताओं और भाजपा कार्यकर्ताओं ने क्लेम कर कहा था, बेसिकली बीजेपी IT cell का ये काम था कि ये लड़का मुसलमान है और आजकल हो रही रेल एक्सीडेंट्स की वजह यही है। जबकि आज, आज तक ने इस वीडियो का जब फैक्ट चेक किया तो सच्चाई कुछ और ही निकली। वो सच्चाई क्या है पता करने के लिए आपको वीडियो के अंत तक बने रहना पड़ेगा, इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका the Kantap में, मैं आपके साथ प्रीति भाटिया। आप ये देखिए, आज तक के वेबसाइट पे एक वीडियो उन्होंने डाली है जिसे हम कॉपीराइट की वजह से आपको नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन उसके नीचे देखिए लिखा है, देश में कई रेल हादसे हो रहे हैं, इससे आम जनता काफी परेशान है। ऐसे में एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इसमें एक शख्स रेलवे ट्रैक के साथ छेड़छाड़ करता हुआ नजर आ रहा है, मगर इसकी सच्चाई कुछ और ही है। दरअसल जब, अ, वायरल दावे की पड़ताल की गई तो पता चला कि वीडियो भारत का नहीं बल्कि पाकिस्तान के कराची का है। सोशल मीडिया यूजर्स पाकिस्तान के पुराने वीडियो को भारत का बताकर गलत दावे के साथ शेयर कर रहे हैं। दोस्तों, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर एक यूजर ने इसे पोस्ट में शेयर करते हुए लिखा कि इस उम्र में ये रेल की पटरियां उखाड़ रहे हैं, सोचिए अगले 50 वर्षों में ये क्या करेंगे। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने इनके बारे में क्या कहा था, उसे सत्ता को पढ़ना और समझना चाहिए, केवल उनके नाम जाप से कुछ नहीं होगा। दोस्तों, इस वीडियो को कई दूसरे यूजर्स ने अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर किए थे और इस, अ, पोस्ट पर करीबन 1 लाख से ज्यादा ही व्यूज आ चुके हैं। जबकि इस खबर की फैक्ट चेकिंग की पुष्टि the print ने भी की है। दावे की सत्यता जांचने के लिए पीटीआई फैक्ट चेक टीम ने इनविड टूल की मदद से वीडियो की फ्रेम निकाले और फिर रिवर्स इमेज सर्च की मदद से पाकिस्तानी ट्रेन्स नाम के फेसबुक पेज पर पहुंचे, जहां ये वीडियो 5 दिसंबर 2023 को अपलोड किया गया था।
इस वीडियो में दिख रहे रेलवे ट्रैक के संदर्भ में बताया गया कि वो पाकिस्तान के सरताज खान पहाड़ी वोट बेसिन चौकी के पास की रेलवे लाइन का है। इस फेसबुक पोस्ट में ये बताया गया कि ट्रैक पर नजर आ रहे बच्चे कुछ सामान चोरी कर रहे हैं और इसके खिलाफ कार्यवाही करने का अनुरोध किया गया है। पड़ताल को आगे बढ़ाते हुए डेस्क ने पाया कि कराची के पुलिस ने तत्काल एक्शन लिया और रेलवे ट्रैक से सामान चोरी कर रहे बच्चों को पकड़कर थाने में ले जाया गया। बाद में अभिभावकों ने आश्वासन के बाद बच्चों को उनके अभिभावकों को सौंप दिया गया। पीटीआई फैक्ट चेक की पड़ताल से ये साफ हुआ कि वायरल वीडियो भारत का नहीं बल्कि पाकिस्तान के कराची का है। अब दोस्तों इस वीडियो को आप देखिए कि किस तरीके से अपने राजनीतिक मुद्दों को भड़काने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसे एक तरीके से चिंगारी में आग लगाने का काम किया जाता है और आपके और मेरे जैसे नागरिक बहक भी जाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं राजनेता जनता को मूर्ख समझ उन्हें झांसे में लेना चाहते हैं। उन्हें पता है कि जनता क्रॉस चेक तो करेगी नहीं, और इसीलिए दोस्तों असली पत्रकारिता की जरूरत इस देश में बहुत ज्यादा है। इसीलिए आप असली पत्रकारिता the Kantap को सब्सक्राइब कीजिए, हमें आप फॉलो कीजिए। बाकी आप इस मुद्दे पे क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। अधिक जानकारी के लिए जुड़े रहिए The Kantap के साथ। धन्यवाद।